नमस्कार प्यारे दोस्तों, आपका VAP STUDY POINT channel पर मैं आपका KUMAR GAURAV आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो जैसा कि आप जानते हैं, REASONING की क्लास आपकी चल रही है। आज नए चैप्टर के साथ हम आपके सामने आए हैं और नया चैप्टर आज के लिए आपके लिए इम्पोर्टेंट है। चैप्टर का नाम है मशीन इनपुट आउटपुट। ये जो मशीन इनपुट आउटपुट है चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके तीन तो मिनिमम क्वेश्चन आते हैं और मैक्सिमम पाँच क्वेश्चन आ जाते हैं UPSI में, उत्तर प्रदेश सब इंस्पेक्टर के एग्जाम में, ठीक है। इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है और इसीलिए आज इस चैप्टर का हमने सिलेक्शन किया है जिससे कि आज इसको हम करें, ठीक है। तो आपका एक पांच जो क्वेश्चन है वो आपके अंडर आ जाएं, तो इसलिए ये क्वेश्चन चैप्टर हमने लिया है। तो देखिए ज़रा, मशीन इनपुट आउटपुट चैप्टर का नाम है। क्वेश्चन किस तरीके से देता है सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा। ये सारा का सारा मटेरियल जो है ये क्वेश्चन में आपको गिवन होगा। उसके बाद आपको तीन क्वेश्चन दे देगा या पांच क्वेश्चन दे देगा, बट उससे पहले इसको सॉल्व करना होगा। सॉल्व करने के बाद तभी आप क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। ये पूरा का पूरा पैराग्राफ जो भी आपको दिया है, एक इनपुट दे दिया है। इनपुट क्या है? Pen and pencil are sent by boy. उसके बाद इस इनपुट से, ये जो आपको इनपुट दिया हुआ है, इस इनपुट से स्टेप वन बनाया, फिर step two, step three, step four, और जो ये स्टेप फोर है this is the last step of input. उसके बाद आपको एक अलग जो नया इनपुट दिया है उस इनपुट को बिल्कुल इसी तरीके से सॉल्व करना है और इसी तरीके से स्टेप बनाना है। डिपेंड करता है कि स्टेप कितने बनते हैं। यहाँ पर चार स्टेप हैं तो यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि इस इनपुट के चार ही स्टेप बनेंगे, इसके तीन भी बन सकते हैं, पांच भी बन सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले तो इनपुट को समझते हैं। इनपुट को समझने के लिए क्या करेंगे, pen and pencil are sent by boy. हमने जो स्टेप वन बनाया, स्टेप वन में हमने क्या सबसे पहले स्टार्ट किया, एंड से। एंड यानी हमने ये वाला जो एंड था इसको उठा के हमने सबसे पहले रखा, pen pencil are sent by boy. Step one में हमने एंड को उठाया और कुछ नहीं छेड़ा, सारी की सारी चीज़ें ऐसी की एग्जिस्ट हैं। स्टेप सेकंड में देखते हैं, स्टेप सेकंड में एंड हमारा जहाँ पर था वहीं पर है। फिर हमने क्या किया, आर को उठा लिया, आर को एंड के बाद रखा, आर को उठाया एंड के बाद रखा, pen pencil send by boy, ठीक है। स्टेप सेकंड में हमने कुछ नहीं किया है, जो एंड हमने फर्स्ट नंबर पे रखा था उसको वहीं पर रखा। फिर स्टेप फर्स्ट से हमने आर को उठाया और एंड के बाद में रख दिया, बाकी चीज़ें इसी तरीके से रख दी जिस तरीके से वो थी। स्टेप थर्ड में देखते हैं, एंड अपनी जगह पर है, आर भी अपनी जगह पर है। फिर उसके बाद हमने ना तो पेन को उठाया ना पेंसिल को उठाया, हमने उठाया बॉय को। इस बॉय को उठा के लास्ट से हमने यहाँ पर रख लिया आर के बाद में, ठीक है। फिर pen pencil send by boy.
फिर आगे चलते हैं स्टेप फोर, एंड अपनी जगह है, आर अपनी जगह है, बॉय अपनी जगह है। फिर हमने क्या किया, हमने बाई को उठाया और यहाँ पर रख दिया, ठीक है, बॉय के बाद में। फिर पेन, पेंसिल और सैंड ये अपनी ही जगह है और ये तीनों के तीनों आउटफिल हैं, ठीक है, आउटफिल हैं यानी इनका स्थान बिल्कुल सही है, इनको आप यहाँ से हटा नहीं सकते या आगे पीछे नहीं कर सकते। तो इस तरह से आपके टोटल चार स्टेप बनते हैं। अब समझते हैं कि इन्होंने इसको उठाया किस रीज़न से उठाया है। रीज़न देखते हैं। सबसे पहले आपका ए है, बट ए तो इसमें भी है, ठीक है ना, ए और ए, ये एंड और आर। अब ए और ए में से एंड को ही क्यों उठाया, एंड और आर में से एंड को ही क्यों उठाया, क्योंकि अगर हम देखें ए के बाद एन है और ए के बाद आर है, एन जो है वो आर से पहले आता है, तो अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ के अकॉर्डिंग एंड को पहले उठाया, उसके बाद आर को उठाया, उसके बाद बॉय को उठाया, वरना बाई को भी उठा सकते थे लेकिन इसमें ओ पहले आ गया, तो बॉय को उठाया, फिर बाई को उठाया, फिर पेंसिल और पेन में अगर आप देखते हैं तो पेन और पेन ये आगे सील है, तो पेंसिल और पेन में पेन पहले आ जाएगा, फिर पेंसिल और फिर एस जो है सबसे लास्ट में आता है अल्फ़ाबेटिक सीरीज में। इसलिए इन तीनों को आपको कहीं आगे पीछे रखने की ज़रूरत नहीं है, ये अपने स्थान पर बिल्कुल सही हैं, इसलिए आप बोल सकते हैं कि ये तीनों आउटर फिल हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास step four. This is the last step of input. Exam में बिल्कुल इसी तरीके से आएगा, ये मत सोचना कि हिंदी में लिखा हुआ आएगा, हिंदी में बस ये लिखा आएगा कि इस प्रश्न के उत्तर दीजिए, ठीक है। बाकी सारा इनपुट भी आपको अंग्रेजी में दे देगा, स्टेप भी आपको अंग्रेजी में दे देगा, ठीक है। ये वर्ड है, इनमें दे सकता है। इस ये जो इनपुट है वो अलग तरीके से आ सकता है, ज़रूरी नहीं है कि यही इनपुट आए एग्जाम में, लेकिन हाँ रिलेटेड इसी से आता है। चलिए अब आपको ये इनपुट से ये स्टेप जो बने हैं वो समझ में आ गए हैं। अब आपके पास ये इनपुट है, इस इनपुट से आपको स्टेप बनाने हैं, चलिए बनाते हैं। अब सबसे पहले देखते हैं कि हमारे पास ए यहाँ पर भी है, ए यहाँ पर भी है, क्या एंड आएगा या आर आएगा। सबसे पहले हमारा एंड आएगा, तो ये हमारा स्टेप वन बन जाएगा। एंड को उठा के सबसे पहले रख लेंगे, बाकी चीज़ें ऐसे की ऐसी ही रहेंगी। उसके बाद एंड के बाद हमारा आर आ जाएगा, ये स्टेप सेकंड में आ जाएगा, ठीक है। एंड को पहले रखेंगे, आर को एंड के बाद में रखेंगे, बाकी चीज़ें इसी तरीके से आ जाएंगी। उसके बाद हम देखते हैं बी में चलते हैं। बी में हमारा बॉय आ जाएगा, ये हो जाएगा नंबर तीन पे, स्टेप तीन हो जाएगा। बॉय को हम एंड आर के बाद में बॉय रखेंगे, फिर हमारा क्लॉथ, क्लीन और लाइक बाय आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं बाय, ये हो जाएगा नंबर चार पे। ये नंबर चार स्टेप चार बना रहा है, ये बॉय के बाद में आएगा। उसके बाद फिर हमारा क्लॉथ्स, क्लीन और लाइक आ जाएगा। अब ज़रा आप ये देखिए क्लॉथ और क्लीन में कौन सा पहले आएगा, यहाँ पे सी एल, सी एल, यहाँ पे ओ है और यहाँ पे ई है। ई जो है ओ से पहले आता है, तो ये आपका स्टेप पाँच बनाएगा। अब जो है क्लॉथ क्लीन के बाद में आ जाएगा, ठीक है ना। पहले नंबर पे क्या आ जाएगा, पहले नंबर पे मान लीजिए कि टोटल पाँच स्टेप हैं, तो मैं यहाँ पे लास्ट वाला स्टेप ही लिखता हूँ क्योंकि यहाँ पर स्पेस नहीं है, ठीक है। ऊपर इसको समझाऊंगा अभी, तो पहले मैं सिर्फ इसको लिख देता हूँ। सबसे पहले आपका आ जाएगा एंड स्टेप वन में, फिर हो जाएगा आपका आर, फिर हो जाएगा बॉय, फिर हो जाएगा बाई, ये चार हो गए। लास्ट में है आपका पाँच क्लीन, ठीक है। और जो बचता है आपका ये लास्ट में बचता है क्लॉथ, क्लॉथ के बाद बचता है आपका लाइट। ये दोनों कैसे रहेंगे, ये दोनों आपके आउटर फील रहेंगे, ठीक है। इनको चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसलिए आपका जो इनपुट है, इस इनपुट से कितने स्टेप बनते हैं, इससे बनते हैं स्टेप फाइव, ठीक है। आपसे क्वेश्चन में क्या-क्या पूछ सकता है, क्वेश्चन में काफ़ी सारी चीज़ें पूछ सकता है। मैं आपसे कहता हूं कि आप इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए, यहाँ से लेके यहाँ तक तो कर ही लीजिए। इस इनपुट के सारे जो स्टेप हैं वो मैं ऊपर बनाता हूँ, जिससे कि क्वेश्चन का आंसर देने में आपको आसानी रहे, ठीक है ना। इसको नोट कर लीजिए यहाँ तक, क्योंकि ये आपको समझ में आ गया है करना किस तरीके से। अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ को फर्स्ट में लिखना है तो आपके स्टेप बन जाएंगे। ये इनपुट आपके सामने रहेगा, अब इस इनपुट के जो क्वेश्चन आएंगे वो आपके सामने आ जाएंगे। इसको नोट कर लीजिए। चलिए, ये आपका जो इनपुट है इसको मैं रफ कर देता हूँ, क्योंकि मैं अब शुरू से इस आपके सामने स्टेप लिखूँगा, ठीक है। तो अभी जो आपको यहाँ पर इनपुट दिया था उसके बाद स्टेप दिए थे और फिर ये वाला इनपुट, इतना आपको क्वेश्चन में दिया हुआ होता है। अब आगे जो सॉल्व करना है वो हम करेंगे, ठीक है ना। वो आपको एग्जाम में जो करना होता है यहाँ से आगे आपको करना होता है। यहाँ से आगे जब आप करेंगे तो सबसे पहले तो स्टेप वन ही आएगा ना, और स्टेप वन में आप देखेंगे पहले वाले स्टेप के अकॉर्डिंग अल्फ़ाबेटिक सीरीज से आपने उठाया था, ठीक है। तो यहाँ पे अल्फ़ाबेटिक सीरीज से सबसे पहले आपका एंड आ जाएगा, तो स्टेप वन में एंड आपका सबसे पहले आ जाएगा। उसके बाद एंड जब आपका आ जाएगा ये वाला, तो आपका क्या बचता है, आपका बचता है क्लॉथ, फिर आपका बचता है क्लीन, फिर आपका बचता है आर, लाइक, फिर बाय और ये बॉय, ठीक है। स्टेप वन कंप्लीट हो गया है। फिर स्टेप सेकंड पे बात करते हैं। स्टेप सेकंड अब आपको निकालना है। स्टेप सेकंड कहाँ से निकालेंगे, स्टेप फर्स्ट से ही तो निकालेंगे। आर एंड तो आपका रहेगा इसी तरीके से जैसे आपका था। एंड के बाद आपको उठाना है आर को, ठीक है ना, क्योंकि एंड के बाद ए ही आ रहा है, आर आ रहा है, वरना आप बॉय को उठाते हैं, ठीक है। तो ये आर आप यहाँ पर रख देंगे। फिर आर के बाद ये क्लॉथ, ये क्लीन, लाइक्ड, बाय और ये बॉय, ठीक है। स्टेप सेकंड आपका हो गया। अब बात करते हैं स्टेप थर्ड की।
स्टेप थर्ड के लिए एंड आपका जहाँ पर है वहीं रहेगा, आर भी आपका यहीं पर रहेगा। अब इनमें से आपको चूज़ करना है, इनमें से जब आप चूज़ करेंगे तो बॉय आपका आ जाएगा बाई से पहले, ठीक है। तो यहाँ पर आप बॉय रख दीजिए, फिर ये क्लॉथ, फिर क्लीन, फिर लाइट, उसके बाद बाई, ठीक है। स्टेप फोर बनाएं, एंड अपने स्थान पर रहेगा, आर भी अपने स्थान पर रहेगा, बॉय अपने स्थान पर रहेगा। अब क्लोथ, क्लीन और लाइक, इनमें से आपको चूज़ करना है, तो आप चूज़ करेंगे बाई को। बाई, ये क्लोथ अपनी जगह रहेगा, क्लीन भी अपनी जगह रहेगा और ये लाइट, ठीक है। चलिए अभी एक स्टेप और आपका बनेगा, स्टेप फाइव। इसमें एंड अपनी जगह रहेगा, आर भी अपनी जगह रहेगा, बॉय, बाय। अच्छा अब देखिए ज़रा इनमें से क्लॉथ, क्लीन, यहाँ से आपको उठाना है, तो आप देखते हैं कि जो क्लीन है वो उठाया जाएगा। क्लीन को आप उठा लीजिए, ये क्लॉथ और ये लाइट। चलिए क्लीन आपने उठा लिया है। उसके बाद आप देखते हैं तो क्लॉथ जो है वो आपका लाइक से पहले ही आएगा और लाइक आपका बाद में आ जाएगा। तो ये दोनों हो गए आपके आउटर फिल, यानी पहले इनका स्थान चेंज नहीं हो सकता, ठीक है ना, ये अपने स्थान पर बिल्कुल सही हैं। ये इनपुट आपको एग्जाम में दिया था, आपने इसको सोल्व कर लिया है और पांच स्टेप बना लिए हैं, ठीक है। अब आते हैं जो एग्ज़ाम में आपके नंबर बढ़ाएंगे वो क्वेश्चन, ठीक है ना। और क्वेश्चन किस तरीके से आ सकते हैं, question number first. Question number first है कि कुल कितने चरण बने हैं, ठीक है ना, how many step in this input, ठीक है ना। तो या आप कह सकते हैं कुल कितने चरण, चरण यानी स्टेप, ठीक है ना, कुल कितने चरण बने हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एक ये हो गया आपका। क्वेश्चन नंबर दो की अगर हम बात करें तो आप कह सकते हैं Third from left in second step, ठीक है। थर्ड आपको बताना है थर्ड वर्ड, ठीक है ना, फ्रॉम लेफ्ट, लेफ्ट से, और किसमें बताना है, सेकंड स्टेप में बताना है। उसके बाद एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, ये हो जाएगा आपका आखिरी से दूसरा चरण, ठीक है ना, आखिरी से दूसरा चरण या सेकंड लास्ट, ठीक है, आखिरी से दूसरा चरण। तीन क्वेश्चन हमने लिए हैं, पहले हम इनको सॉल्व करते हैं। अब बताइए कुल कितने चरण हैं, टोटल कितने चरण हैं, ये कितने स्टेप हैं, एक दो तीन चार पाँच। तो स्टेप जो हो गए वो हो गए आपके पाँच। ये आंसर हो गया, एक क्वेश्चन आपका एग्जाम में जुड़ गया। उसके बाद क्वेश्चन नंबर दो, third from left in second, या आपसे पूछा जाएगा कि जो आपका सेकंड स्टेप है, सेकंड स्टेप कहाँ पे है, ये रहा। सेकंड स्टेप में लेफ्ट से, ठीक है ना, लेफ्ट कौन सा होता है, उधर राइट होता है और इधर आपका लेफ्ट होता है। लेफ्ट यानी इस साइड से, इधर से थर्ड आपको बताना है, फर्स्ट सेकंड थर्ड। थर्ड क्या हो जाएगा आपका, क्लॉथ हो जाएगा। तो सेकंड स्टेप में लेफ्ट से थर्ड आपका कौन सा हो जाएगा, क्लॉथ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आखिरी से दूसरा चरण आपको बताना है। अब आखिरी चरण कौन सा, आखिरी चरण है स्टेप पाँच, और आखिरी से दूसरा चरण कौन सा हो जाएगा, स्टेप चार, या सेकंड लास्ट कौन सा हो जाएगा, स्टेप चार। तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिख देंगे आप फोर्थ। हो गए तीनों क्वेश्चन के आंसर। और क्वेश्चन ले लेते हैं यहीं से, क्वेश्चन नंबर चार ले लेते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। ये कहता है आपका sixth from left in third step. चलिए बताइए स्टेप कौन सा है, स्टेप है आपका थर्ड। थर्ड स्टेप पे आ जाइए, ये रहा थर्ड स्टेप। थर्ड स्टेप में आपने काउंटिंग कहाँ से करनी है, लेफ्ट से करनी है, यानी इस साइड से करनी है। और कौन से नंबर पे जाना है, सिक्स नंबर पे जाना है। तो यहाँ से जाइए छः नंबर पे, एक दो तीन चार पाँच और छः। छः के लिए आपका क्या हो गया, लाइक।
ठीक है, तो इस तरीके से आपके क्वेश्चन आते हैं और आपको आंसर इसी तरीके से निकालने होते हैं। सबसे पहले आपको क्वेश्चन दिया जाएगा इनपुट और सोल्व करके बताया जाएगा कि जो इनपुट है उसके स्टेप कितने आपको सोल्व करके दिखाए गए हैं। उन स्टेप को आपको समझना है। समझने के बाद फिर आपको एक नया इनपुट दिया जाएगा, वो स्टेप उस इनपुट में आपको लागू करने हैं और उस इनपुट में लागू करने के बाद आपको देखना है कि कितने स्टेप आपके बने हैं, कितने स्टेप बने हैं और कितने आउटर फील हैं। ठीक है, और उसके बाद आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे और फिर वो क्वेश्चन आपको सोल्व करने हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है वो आपका कंप्लीट होता है यहाँ पे, आप इसको नोट कर लीजिए। एक क्वेश्चन और हम ले लेते हैं, ठीक है, नोट कीजिए जरा। चलिए क्वेश्चन नंबर दो अब हम यहाँ पर देखते हैं। ये दूसरा क्वेश्चन आपके सामने है जो एग्जाम में आपको दिया जाएगा। सारी चीज़ें मैंने लिखी हुई हैं, ठीक है, सारी चीज़ें लिखी हैं, यहाँ से ही आपको सॉल्व करना है। आपको इनपुट दे दिया, इस इनपुट से आपके स्टेप बना दिए, step five is the last step बता दिया आपको, फिर एक नया इनपुट दे दिया, फिर उस इनपुट को सॉल्व आपको करना है, फिर तीन क्वेश्चन दे दिए, इन तीन क्वेश्चन के आंसर पूछ लेगा। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले तो आप अपना इनपुट देखिए, ये वाला जो मेन इनपुट है दस पंद्रह बारह बीस तेरह पच्चीस। स्टेप फर्स्ट क्या बनाया, स्टेप फर्स्ट में इन्होंने पच्चीस को सबसे पहले रखा, पच्चीस को गोला कीजिए, ये पच्चीस है, इसको पहले रखा, फिर दस अपने स्थान पर, पंद्रह भी, बारह भी, बीस भी, तेरह भी। यानी यहाँ से पता लगा कि जो सबसे बड़ी संख्या है हमारे पास वो सबसे आगे लिख ली गई है। उसके बाद स्टेप सेकंड में बात करते हैं, पच्चीस अपने स्थान पर है, फिर हमने क्या उठाया, स्टेप वन से बीस को उठाया, बीस को पच्चीस के बाद रखा, दस पंद्रह बारह तेरह। स्टेप सेकंड भी हमारा यही कहता है। तो अब हमें क्लियर हो गया है कि इस स्टेप में सबसे बड़ी संख्या को सबसे पहले रखा गया है, ठीक है, बस और कुछ नहीं किया गया है। स्टेप थर्ड में बात करते हैं, पच्चीस बीस, फिर हमने किसको उठाया, पंद्रह को, पंद्रह को उठाया, दस बारह तेरह। स्टेप फोर में पच्चीस बीस पंद्रह, फिर हमने यहाँ से तेरह को उठाया, दस और बारह। स्टेप फिफ्थ में पच्चीस बीस पंद्रह तेरह और यहाँ से हमने बारह को उठाया और ये जो दस है ये आपका आउटर फील हो जाएगा, ठीक है ना, इसको तो उठाने की जरूरत नहीं है, ये आपका आउटर फील हो गया, ठीक है, अपने ही स्थान पर है, इसको हटाने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो आपका step five is the last step, समझ में आ गया है सभी को। ये इनपुट आपको दिया हुआ है, इस इनपुट से क्या करेंगे, सबसे पहले स्टेप बनाएंगे, तो स्टेप आप इधर बना लीजिए, ठीक है। स्टेप फर्स्ट बनाते हैं। स्टेप फर्स्ट में देखिए इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, सेवेंटी फाइव। तो सेवेंटी फाइव को हम क्या करेंगे, सबसे पहले रखेंगे, उसके बाद ये पचास, इसको मैं थोड़ा सा इधर बना देता हूँ, ये स्टेप फर्स्ट 75, उसके बाद ये 50, 55, 60, 65 और ये 70। स्टेप फर्स्ट आपका कंप्लीट हो गया। आपने क्या किया, 75 को उठा के सबसे पहले रख लिया। स्टेप सेकंड में क्या करेंगे, फिर देखिए इनमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, 70 है, 70 को भी उठा के रखना है। 75 अपनी जगह पर रहेगा, इसके बाद 70 70 हो जाएगा, फिर ये 50, 55, 60 और ये 65। अब जो आपका थर्ड स्टेप होगा उस थर्ड स्टेप में 65 को उठा के रखना है, ये 75, 70, 65, 50 अपने स्थान पर, 55 भी और ये 60। फिर स्टेप फोर्थ, 75 तो अपनी जगह पर है, 70 भी अपनी जगह पर है, 65 भी अपनी जगह पर है। अब इन तीनों में से सबसे बड़ी संख्या को आपको चुनना है, कौन सी है, 60। 60 को रख दो, फिर ये 50 और फिर ये 55। अब जो आपका आएगा स्टेप 5 आएगा, 75 अपनी जगह, 70, 65, 60, इन दोनों में से सबसे बड़ी संख्या 55 को उठाइए, रख लीजिए, ये 50। ये जो 50 है ये कैसा हो जाएगा, ये आउटर फील हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपके 5 स्टेप बने हैं, तो टोटल हो गए 5 स्टेप। सबसे पहला question number first, total step बताइए। टोटल स्टेप आपको बताना है, टोटल स्टेप कितने हैं, 1 2 3 4 5। तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 5, ठीक है। उसके बाद थर्ड बताना है from left in second, second यानी सेकंड स्टेप, ठीक है। तो सेकंड स्टेप कौन सा है, सेकंड स्टेप ये रहा, सेकंड स्टेप पे हम पहुंच गए। अब हमें किस पे जाना है, हमें जाना है लेफ्ट पे। लेफ्ट किधर से शुरू होता है, इस साइड से तो राइट से होगा, लेफ्ट इधर से शुरू होगा। जब इधर से शुरू होगा लेफ्ट पे आप यहाँ से काउंटिंग करेंगे और कितना करना है आपको, थर्ड काउंट करना है। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड, थर्ड पे कितना आता है, 50, 50 आता है ना, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा 50। क्वेश्चन नंबर 3, 6 फ्रॉम राइट इन फोर्थ, ठीक है ना। तो फोर्थ स्टेप, फोर्थ स्टेप आपका ये रहा। इस फोर्थ स्टेप में आपको राइट से जाना है। राइट किधर है आपका, राइट इधर है, और इधर से नंबर 6 काउंट करना है, यहाँ से 1 2 3 4 5 6, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, 75।
तीनों क्वेश्चन के आंसर आपके सामने आ गए हैं। आपने कुछ नहीं किया, आपको इनपुट दिया हुआ था, उस इनपुट से आपको स्टेप भी दिया हुआ था और बताया था कि जो ये पांचवा स्टेप है, ये स्टेप फाइव लास्ट स्टेप है, और आपको एक नया इनपुट दिया था। इस नए इनपुट से आपको क्या करना था, इन तीन क्वेश्चन के आंसर देने थे। तीन क्वेश्चन के आंसर देने के लिए इस इनपुट से आपको स्टेप बनाने थे। जिस तरीके से इस इनपुट से ये वाले स्टेप बने हैं, उसी तरीके से इस इनपुट से ये वाले स्टेप आपको बनाने हैं। स्टेप बनाने के बाद आप क्वेश्चन के आंसर दे सकते हैं। सबसे पहला काम आपका ये होता है। फिर आप स्टेप को समझते हैं। स्टेप में क्या था कि स्टेप में था सबसे बड़ी संख्या को सबसे पहले रखा गया है, बस और कुछ नहीं किया है। एक संख्या को एक बार रखा, फिर आपका स्टेप बनाया, फिर दूसरी संख्या को दूसरी बार, फिर सेकंड स्टेप, इस तरीके से आपके स्टेप बनाए। यहाँ पे भी आपने सेम प्रोसेस लगा दिया। लगाने के बाद फिर आपने टोटल स्टेप टोटल फाइव है। सेकंड में लेफ्ट से थर्ड, सेकंड में लेफ्ट से थर्ड और फोर्थ में राइट से सिक्स, फोर्थ में राइट से सिक्स। ठीक है, तो ये आपके आंसर हो जाएंगे। आप इसको नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एक क्वेश्चन और करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने है। ठीक है, ये क्वेश्चन पहले दो क्वेश्चन से बिल्कुल डिफरेंट है और अलग-अलग तरह के क्वेश्चन इसमें आएंगे। क्वेश्चन ज़रा देख लीजिए एक बार। ठीक है, डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन बहुत ईजी है, बस समझना है। ठीक है, आपको इनपुट दिया हुआ है 41 स्ट्रीट 10 अर्निंग 97 नॉटी 26 65 एप्पल और ड्राइवर। उसके बाद इस इनपुट से ये आउटपुट बनते हैं। ये सभी के सभी जो स्टेप बनते हैं ना आपके, ये सभी सभी आउटपुट होते हैं। ठीक है, आउटपुट किस तरीके से बने हैं बस हमें वो समझना है। उसके बाद फिर ये जो हमारा इनपुट दिया हुआ है, इस इनपुट को सोल्व करके इसके आउटपुट निकालेंगे, यानी इसके स्टेप बनाएंगे और उसके बाद इन तीन क्वेश्चन का आंसर देंगे और हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, चलिए समझते हैं। इनपुट से आपका स्टेप फर्स्ट बना है। स्टेप फर्स्ट में अगर हम देखें तो ये 97 कहाँ है, ये रहा। 97 को इन्होंने सबसे पहले उठाया, फिर 41 को रखा, ये 10 को पहले रख दिया। चलिए कोई बात नहीं, इसको देखते हैं। स्ट्रीट को यहाँ से हटा दिया है, स्ट्रीट को यहाँ से हटा दिया, ये कहाँ पे गया, ये गया सबसे लास्ट में। स्ट्रीट सबसे लास्ट में गया, 97 सबसे पहले गया, 10 अर्निंग्स नॉटी 26 65 एप्पल ड्राइवर। बस पहला स्टेप से आप क्या समझ रहे हैं, जो फर्स्ट स्टेप है उससे समझ में ये आ रहा है कि जो आपके नंबर्स हैं उनमें नंबर्स में सबसे बड़ा जो नंबर है, सबसे बड़ा नंबर क्या है 97, उसको सबसे पहले उठा के रखा। और अल्फ़ाबेटिक सीरीज में अगर आप देखते हैं तो सबसे लास्ट वाले लेटर से जो शुरू होता है उसको सबसे लास्ट में रखा है। समझ में आ गया होगा आपको। इसमें क्या करना है, जो नंबर्स हैं उसमें सबसे लास्ट वाला जो नंबर है उसको सबसे पहले रखा हुआ है और जो अल्फ़ाबेटिक सीरीज होती है उसमें सबसे लास्ट वाला जो लेटर है उसको सबसे बाद में रखा है। ये दोनों अपने स्थान पर पहुंच गए हैं। स्टेप फर्स्ट कंप्लीट हो चुका है। अब आगे चलते हैं स्टेप सेकंड पे। स्टेप सेकंड पे क्या किया हमने, नोटी को सबसे पहले रखा, ये रहा आपका नोटी।
नोटी को आपने सबसे पहले रखा, नोटी को सबसे पहले रखा, 97 अपने स्थान पर है, 41 भी है, 10 भी है, अर्निंग भी है, 26 भी है, क्योंकि नोटी तो आगे चला गया। यहाँ से 65 नहीं है, अब ये जो 65 है ये यहाँ से उठा के लास्ट में चला गया। एप्पल है, ड्राइवर है और स्ट्रीट है। अब इस स्टेप से क्या समझ में आता है, इस स्टेप से समझ में ये आता है कि जो नोटी है वो पहले रखा गया है और 65 सबसे लास्ट में रखा गया है। चलिए समझते हैं। हमारा जो 97 है उसका स्थान तो बिल्कुल फिक्स हो गया है, ठीक है, स्ट्रीट है उसका स्थान भी बिल्कुल फिक्स हो गया है। अब किया क्या, अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो जो एन है वो ई से भी पहले बाद में आता है, ए से भी बाद में आता है, डी से भी बाद में आता है, ठीक है ना। क्योंकि अब हम किसको सोल्व कर रहे हैं, 97 को हटा देंगे क्योंकि ये अपने स्थान पर है, स्ट्रीट को भी हटा देंगे, ये भी अपने स्थान पर है। अब देखते हैं तो 41, 10, अर्निंग, नोटी इससे लेके और ड्राइवर तक हम सोल्व कर रहे हैं, और इसको सोल्व करने के बावजूद देखते हैं कि जो अल्फ़ाबेटिक सीरीज है उसमें एन सबसे लास्ट में है और 65 सबसे बड़ा लेटर है। तो जो सबसे बड़ा जो अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ का लेटर है उसको आपने सबसे पहले रखा और सबसे बड़ा जो नंबर है उसको सबसे बाद में रखा। यानी स्टेप फर्स्ट और स्टेप सेकंड को अब मैं आपको समझाता हूँ। स्टेप फर्स्ट में क्या किया, स्टेप फर्स्ट में हमने ये किया कि जो सबसे बड़ा नंबर है उसको सबसे पहले रख लिया और अल्फ़ाबेटिक सीरीज का सबसे लास्ट वाला नंबर है उसको सबसे बाद में। स्टेप सेकंड में क्या किया हमने, क्या किया, यहाँ पे तो नंबर सबसे पहले रखा था, अब हम लेटर को सबसे पहले रखेंगे और नंबर को पीछे लेके जाएंगे, ठीक है। तो दोनों डिफरेंट हो रहे हैं ना, फर्स्ट भी और सेकंड भी। यानी जो इनपुट था, इनपुट से step first different, step first से स्टेप सेकंड डिफरेंट, तीनों आप डिफरेंट बता सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन आपको समझ में आ चुका है कि फर्स्ट में क्या किया, नंबर को पहले और लेटर को बाद में। सेकंड में क्या किया, लेटर को पहले नंबर को बाद में। अब थर्ड में देखते हैं, थर्ड में कुछ कॉमन होगा इनसे रिलेटेड। 41, 41 को आपने पहले रखा, ये 41 को आपने पहले रख लिया, नोटी 97, 10, 26 और ये जो अर्निंग है ये यहाँ से हट चुका है, ये लास्ट में जा चुका है, ठीक है। ये अर्निंग्स हो गया, ये 41 हो गया, उसके बाद आपका ये 10 के बाद 26, एप्पल, ड्राइवर, स्ट्रीट 65, ये आपका फिक्स था पहले से, ठीक है। अब इसमें क्या किया, जैसे हमने स्टेप फर्स्ट में किया था वैसे ही स्टेप थर्ड में किया है। हमने जो नंबर था, जो सबसे बड़ा नंबर था 41, 10 और 26 में 41 सबसे बड़ा नंबर है, उसको सबसे पहले उठाया और अल्फ़ाबेटिक सीरीज में अगर देखें तो ए और डी से लास्ट में ई आता है, ई को सबसे लास्ट में कर दिया, ठीक है। यानी अब आप समझ चुके होंगे कि स्टेप फर्स्ट में क्या किया, जो सबसे बड़ा नंबर है उसको सबसे पहले रखा और अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ का सबसे लास्ट वाला जो लेटर है उसको सबसे बाद में रखा। फिर सेकंड स्टेप जो बनाया, जो लास्ट वाला लेटर है उसको सबसे पहले और जो बड़ा नंबर है उसको सबसे बाद में। थर्ड स्टेप में वही किया जो फर्स्ट स्टेप में आपने किया था, सबसे बड़ा जो नंबर है उसको आपने सबसे पहले रखा और जो ये आपका लेटर है सबसे लास्ट वाला उसको लास्ट में रखा। अब जो फोर्थ स्टेप है उसमें भी सेम करना पड़ेगा, जो आपने स्टेप सेकंड में किया था वो ही स्टेप फोर्थ में करेंगे। स्टेप फोर्थ में क्या करेंगे, जो आपका लास्ट वाला नंबर है, अब देखिए ये 41, नोटी और 97 ये तो फिक्स है आपका, यहाँ तक तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब 10, 26, एप्पल और ड्राइवर, इनमें आपको देखना है, इनको सही तरीके से लगाना है, क्योंकि स्ट्रीट आपका सबसे पहले आ चुका था 65 सेकंड और अर्निंग थर्ड में आ चुका है। अब इन चारों को आपको आउटपुट या सेट करना है, सही जगह पर रखना है, ठीक है ना। तो देखते हैं मशीन कहाँ पर सही जगह रखती है। वैसे अभी आप मशीन का काम कर रहे हैं क्योंकि ये चैप्टर मशीन है, ठीक है ना, ये सारा काम मशीन का होता है और इनपुट आपको मिला हुआ है, आउटपुट आपको देना है। तो आप मशीन है, इनपुट आपको मिला हुआ है, आउटपुट आप दे रहे हैं। अगर आप आउटपुट अच्छा देंगे तो एग्जाम में अच्छे मार्क्स मिलेंगे, और अगर आउटपुट आप जो है आउटपुट अच्छा नहीं देंगे तो मार्क्स नहीं मिलेंगे। इससे क्या होता है कि आपका जो माइंड की जो शक्ति है, तर्क शक्ति जिसको बोलते हैं, वो अच्छे से काम नहीं कर रही है। वो क्यों काम नहीं कर रही है? क्योंकि आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें रिविज़न प्रैक्टिस से होती हैं क्लियर, तो ये भी बहुत ज़रूरी है। अब फोर्थ पे आ जाते हैं, इसमें देखते हैं ए और डी। इसमें जो डी है आपका ये लास्ट वाला है, इसको सबसे पहले रख देंगे, और ये जो 26 है सबसे बड़ा अक्षर है, नंबर है, इसको आप लास्ट में रख देंगे, ठीक है। ये डी यहाँ से उठाया और 26 यहाँ से उठाया, ड्राइवर, और ये 26। अब क्या वजह, 10 और एप्पल, 10 को सबसे पहले रख दोगे यहाँ से उठा के, और एप्पल को सबसे बाद में रख दोगे। ये 10 हो गया और ये एप्पल हो गया। अब कुछ नहीं बचा है, आपने बिल्कुल सही तरीके से लगा दिया है, ठीक है। मुझे आशा है कि आप सभी को समझ में आ चुका है। एक बार फिर भी मैं आपको ये समझा देता हूँ कि किस तरीके से करना है। आपको इनपुट दिया हुआ है, इनपुट से आपको आउटपुट बनाना है। अब आप आउटपुट जब बनाएंगे तो क्या करेंगे, सबसे बड़ा जो नंबर होगा नंबर काउंटिंग में, ठीक है ना, उसको आप सबसे लेफ्ट में रख देंगे अपने, और जो लेटर होगा सबसे लास्ट वाला उसको राइट में रख देंगे। ये स्टेप फर्स्ट आपका कंप्लीट हो जाएगा। सेकंड स्टेप में क्या करना है, जो सबसे लास्ट वाला आपका लेटर होगा उसको सबसे पहले रखेंगे, और जो सबसे बड़ा नंबर होगा उसको सबसे बाद में रखेंगे। स्टेप सेकंड हो गया। फिर थर्ड में सेम जो फर्स्ट किया और फोर्थ में जो सेकंड में किया, ठीक है। इस तरीके से आपका ये कंप्लीट हो जाएगा स्टेप। अब हम क्या करेंगे, हमारे पास जो ये इनपुट दिया हुआ है इस इनपुट को सोल्व करके ये टोटल जो क्वेश्चन है ना इनको सोल्व करेंगे। तो इनको सोल्व करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे बड़ा नंबर देखिए कौन सा है, सबसे बड़ा नंबर है इसमें ये 85, और सबसे लास्ट वाला जो लेटर है वो भी देख लीजिए, ओ और ये वाई, और यहाँ पे ई, यहाँ पे टी, यहाँ पे एल, तो क्या हो जाएगा, ये वाई हो जाएगा। तो जो स्टेप फर्स्ट आपका बनेगा, नज़र आ रहा है ना इधर, हम्म, तो स्टेप फर्स्ट में आपका 85 तो सबसे पहले आ जाएगा, ठीक है, 85 आप सबसे पहले रखेंगे। उसके बाद ऑरेंज, अच्छा मैं ऑरेंज का अगर खाली ओ लिख दूं तो काम बन जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि ओ से रिलेटेड और कुछ नहीं है, ओ से रिलेटेड कोई भी वर्ड नहीं है, तो ओ ही चल जाएगा। ओ के बाद 36, 59, 59 के बाद ये जो हमारा येल्ड है ये तो सबसे लास्ट में जाएगा, उससे पहले 41, 41 के बाद एंटरटेनमेंट यानी ई, उसके बाद ट्रेवल, यानी टी, उसके बाद ट्वेल्व, उसके बाद लर्निंग, और लर्निंग के बाद लास्ट में आपका आ जाएगा येल्ड वाई। ठीक है, ये स्टेप फर्स्ट आपका कंप्लीट हो गया है। अब बात करते हैं स्टेप सेकंड की। स्टेप सेकंड में क्या करेंगे, देखिए 85 और वाई जो येल्ड है आपका ये तो फिक्स है। अब आपको इसमें से सोल्व करना है। इसमें से आपको क्या करना है, सबसे लास्ट वाला लेटर उठाना है। अगर सबसे लास्ट वाले लेटर की बात करें तो ओ जो है, ओ के लास्ट में भी आपका टी आता है, ठीक है ना। ई और एल तो पहले हो जाएंगे। ये टी आपका जो टी है आपका, टी से क्या है आपका ट्रेवल, ट्रेवल आपका क्या हो जाएगा, ये पहले आ जाएगा, ये ट्रेवल यहाँ पर आ जाएगा 85, ओ, ओ से आपका ऑरेंज, 36, 59। अच्छा एक चीज़ और, ट्रेवल तो आपको सबसे पहले पहुंचा देंगे। अब ये भी तो देखना है इसमें से सबसे बड़ा जो नंबर है वो कौन सा है, 36 है, 59 है, 41 है या 12 है। आपका 49 है, तो इस 49 को कहाँ कर देंगे, इस 49 को आप वाई के भी बाद में कर देंगे, ठीक है ना। तो ये जो सॉरी 59, ठीक है ना, 36 के बाद ये 41, ये ई, ई से आपका हो जाएगा एंटरटेनमेंट, ठीक है ना। अच्छा ई तो आपका यहाँ पर आ गया, ये टी आपका सबसे पहले चला गया, ठीक है। उसके बाद ये 12, ये एल, एल से आपका लर्निंग, ये येल्ड और ये 59 आपका लास्ट में। आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा। स्टेप फर्स्ट में आपने क्या किया, 85 को सबसे पहले रखा और येल्ड को सबसे बाद में रखा। स्टेप सेकंड में क्या किया आपने, जो ट्रेवल है उसको सबसे पहले रखा और 59 को सबसे बाद में रखा। और जो थर्ड स्टेप आपका होगा, थर्ड स्टेप के अकॉर्डिंग अब आपको सॉल्व जो करना है वो यहाँ से लेके यहाँ तक करना है, ठीक है। अब यहाँ से लेके यहाँ तक के लिए देखिए इनमें सबसे बड़ा जो नंबर है वो कौन सा है, वो है आपका 41। 41 को आपको सबसे पहले रखना है, ये टी हो जाएगा, ये 85 हो जाएगा, ठीक है। अब देखना है इसमें कि कौन सा आपका जो लेटर है वो सबसे लास्ट वाला है, ठीक है। और लेटर को देखने के लिए आप देखते हैं यहाँ पे ई है, ये एल है और ये आपका ओ है, तो आपका ओ हो जाएगा। ओ को आपको सबसे बाद में रखना है, तो 85 के बाद 36, ये आपका ई 12 हो जाएगा, एल वाई 59 और ये ओ आपका यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। चलिए थोड़ा सा एक बार मंथन ध्यान देते हैं, कहीं कोई गलती तो नहीं हुई है, कभी आगे आंसर में गलती हो जाए। ये हमारा 85 बिल्कुल सही है और वाई सही है। उसके बाद हमने यहाँ से टी को उठाया और 59 को उठाया, ठीक है, बाकी बीच में बचा। यहाँ से हमने 41 को उठाया, टी 85 सही है, ओ को उठाया, ये सही है। अब बीच में हमारा क्या बच गया, बीच में हमारा बच गया 36 और ये एल, 36 से लेके एल तक बचा है, ठीक है ना। अभी हमारा फोर्थ स्टेप आ जाएगा। फोर्थ स्टेप में अगर हम देखें, अभी हमारा जो था नंबर जो है सबसे पहले आया था, अब हमारा लेटर सबसे पहले आएगा। और लेटर अगर हम देखें ई और एल में सबसे लास्ट वाला कौन सा होता है, एल होता है, ठीक है ना।
तो एल आपका पहले आ जाएगा। एल से आपका क्या है, एल से है आपका लर्निंग। उसके बाद ये आपका एल तो पहले आ जाएगा और ये 36 जो है ये लास्ट में चला जाएगा। उसके बाद 41 ये वाला, टी 85, 36 लास्ट में जाना है, ठीक है ना, ई 12, एल आपका सबसे पहले आ गया है, वाई 59, ओ और ये 36। अब आपके पास क्या बचे हैं, ई और 12, क्योंकि 85 यहाँ तक हो गया है, ये इधर से हो गया, ई और 12 बचे हैं। अब इनको स्टेप फाइव में आप लगा दीजिए। स्टेप फाइव में अगर आप लगाते हैं तो यहाँ पे क्या है, अभी लेटर था, अब आपका नंबर आ जाएगा, नंबर यानी 12, एल 41, ये 12 हो जाएगा और ई सबसे लास्ट में चला जाएगा। 41 के बाद टी 85, ई तो चला गया, 12 भी चला गया, वाई 59, ओ 36 और यहाँ पे हो जाएगा आपका ई। तो टोटल कितने स्टेप हो गए, टोटल स्टेप हो गए पाँच, ठीक है। अब आपका ये स्टेप बन गया है, इस इनपुट से आपके आउटपुट आ गए हैं। अब क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। स्टेप थर्ड में, स्टेप थर्ड कहाँ पे है, ये रहा। स्टेप थर्ड में 85 और लर्निंग, ठीक है ना, 85 और लर्निंग के बिल्कुल बीच में कौन सा है, ठीक है। अब देखते हैं, स्टेप थर्ड ये रहा। स्टेप थर्ड में 85 और लर्निंग, लर्निंग एल ये है, ठीक है ना। अब इन दोनों के बिल्कुल बीच में क्या है, अच्छा यहाँ से एक स्टेप यहाँ चले, एक स्टेप यहाँ चले, बीच में क्या आ रहा है, ई आ रहा है, बीच में क्या आ रहा है, ई आ रहा है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा ई, ई से एंटरटेनमेंट, ठीक है। तो ये हो जाएगा ई से एंटरटेनमेंट आपका आंसर हो गया। इस क्वेश्चन नंबर दो पे चलते हैं। स्टेप फर्स्ट में, स्टेप फर्स्ट आपका ये रहा, 41 के तत्काल बाएं, ठीक है ना। अब 41 देखिए, स्टेप फर्स्ट में 41 ये रहा और 41 के तत्काल बाएं आपको देखना है। अच्छा अब आप देखते हैं तो दायां आपका किस साइड है, दायां आपका इस साइड है और बायां किस साइड हो जाएगा, इस साइड हो जाएगा, ये लेफ्ट और ये राइट। अब बायां बायां यानी लेफ्ट, और लेफ्ट पे क्या है आपका 59, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, 59 हो जाएगा, ठीक है। टोटल स्टेप कितने हैं, टोटल स्टेप काउंट कर लीजिए, वन टू थ्री फोर फाइव, तो टोटल स्टेप हैं आपके पाँच, ठीक है। आंसर बहुत ही छोटे हैं, बस आपको समझना क्या होता है स्टेप। अगर आपने स्टेप समझ लिए तो आपका ये जो क्वेश्चन है बहुत ही इजीली हो जाएगा। आप इसको नोट कर लीजिए, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और आज की क्लास में हम इतना ही रखते हैं, बाकी जो क्वेश्चन है इसके वो अगली क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सभी बच्चों आप अपना तैयारी करते रहिए, एग्ज़ाम का अभी कोई भरोसा नहीं है, जल्दी भी हो सकता है और थोड़ा समय भी ले सकता है, ठीक है। तो हम यही आशा करते हैं कि आप अपनी जो तैयारी है उसको रेगुलर टच में रखेंगे, डेली आप तैयारी करते रहें। चलिए सभी बच्चे हमारे VAP STUDY POINT चैनल पर का भी ध्यान रखिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए, ठीक है। चलिए बच्चों, जय हिंद, जय भारत।